Welcome to discover Tally. मेरा नाम है रोहित और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि Tally के अंदर बैक डेटेड एंट्रीज को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, यानी कि बैक डेटेड एंट्रीज को कैसे रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। सबसे पहले हमें सिक्योरिटीज़ एनेबल करनी पड़ेंगी। तो सिक्योरिटीज़ एनेबल मैंने यहाँ पे की हुई है, लेकिन मैं आपको दोबारा बताता हूँ कि सिक्योरिटी कैसे एनेबल होती है। यहाँ पे ऑल्ट एफ थ्री यानी कि कंपनी इन्फो एक टैब है, इसे मैं दबाऊँगा और कंपनी बनाते समय जो ये स्क्रीन आती है, यहाँ पे यूज़ सिक्योरिटी कंट्रोल को मैंने येस किया हुआ है, तभी ये फीचर ऑन होता है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ही मैं वो फीचर ऑन करता हूँ तो यहाँ पे सिक्योरिटी कंट्रोल एक नया बटन आ जाता है। मैं वापस आपको गेटवे ऑफ Tally पे ले जाता हूँ और फिर से यहाँ पहुँचने की कोशिश करता हूँ। ऑल्ट एफ थ्री या कंपनी इन्फो, यहाँ मैं दबाऊँगा और इसके बाद मैं सिक्योरिटी कंट्रोल में जाऊँगा। सबसे पहला काम मैं करूँगा सिक्योरिटी लेवल डिक्लेयर करूँगा या बनाऊँगा। तो यहाँ पे मैं सिक्योरिटी लेवल क्या बनाना चाहता हूँ कि कोई भी यूज़र मेरा बैक डेटेड एंट्रीज ना कर सके। बैक डेटेड का मतलब हो गया जो लास्ट डेट ऑफ एंट्री है उससे पहले के किसी दिन की एंट्री को ना तो वो मॉडिफाई कर सके और ना डिलीट या ना किसी तरह से भी बदलाव कर सके। तो आइए दोस्तों, मैं आपको लेके चलता हूँ टाइप्स ऑफ सिक्योरिटीज़ में। यहाँ मैंने एक माई लेवल बनाया हुआ है जो इसके लिए कस्टमाइज्ड है। मैं आपको दोबारा बना के दिखाता हूँ। मैंने माई लेवल वन लिख दिया, ठीक है, तो ये बिल्कुल ब्लैंक है। इसमें मैं एंट्री करूँगा, एंटर एंटर करते यहाँ पे मैं बोलूँगा मुझे पूरी तरह से यानी कि फुल एक्सेस रोकना है किसे, बैक डेटेड वोचर्स को, ठीक है। और अभी मैं एक चीज़ और ऐड कर सकता हूँ, मैंने बैक डेटेड वोचर्स को तो रोक दिया, हो सकता है मैं पिछले गए हुए वोचर्स को मैं देखने की पावर या प्रिंट करने की पावर रखना चाहता हूँ। मैंने पहले क्या मार्क किया कि बैक डेटेड वोचर्स को किसी भी तरह का एक्सेस ख़त्म कर दिया जाए, और अब मैं कह रहा हूँ कि मैं बैक डेटेड वोचर्स को डिस्प्ले या प्रिंट करने का एक्सेस देना चाहता हूँ। I think it is very simple. और यहाँ पे मैं इसको सेव कर दूंगा। अब सेकंड, अब मैं क्या करूँगा, दोबारा टाइप ऑफ सिक्योरिटी में जाऊँगा और जाकर माई लेवल वन जो मैंने अभी अभी आपके सामने क्रिएट किया है इसके अंदर जाऊंगा। अब मैं इसको पावर्स डाटा एंट्री की नहीं देना चाहता, मैं इसे पावर ये वाली देना चाहता हूँ। तो ये वाली पावर देने के लिए मैं एक लूप बनाऊंगा माई लेवल वन का। तो मैंने यहाँ पे माई लेवल वन का लूप बनाया और उसके बाद एंटर करते हुए सेव कर दिया। अब मेरा एक लेवल तो बन चुका है जहाँ मैं बैक डेटेड वोचर्स को रिस्ट्रिक्ट कर रहा हूँ और उनको डिस्प्ले या प्रिंट कर सकता हूँ। अब मैं इनको यूज़र्स बनाऊंगा। यूज़र्स के अंदर मुझे देना है, मैंने पहले से बनाया हुआ लेवल माई लेवल को यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने यूज़र नेम पासवर्ड डाल दिया और एंटर करके एक यूज़र बना दिया। अब इस यूज़र को मैं आपके सामने यूज़ करके दिखाऊंगा। मैं एग्ज़िट करता हूँ और एग्ज़िट करते ही मैं वापस आ रहा हूँ। इस यूज़र को ने अपना यूज़र पासवर्ड डाला और अब वन ने लॉगिन किया हुआ है। आइए मैं दिखाता हूँ आपको। हम डे बुक में जा रहे हैं और यहाँ पे जो लास्ट डेट ऑफ एंट्री है वो फर्स्ट दिसंबर 2020 की है। तो अब अगर मैं इसमें जाता हूँ तो मैं इस वोचर एंट्री को चेंज कर सकता हूँ। तो 2000 के वोचर को मैं 3000 कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि ये मेरी लास्ट डेट ऑफ एंट्री है, इसको मैं चेंज कर सकता हूँ। लेकिन अगर मैं अब मैं मान लीजिए आज मेरी सेकंड हो गई, सेकंड मेरी डेट है और मैं जाके एक नया वोचर क्रिएट करता हूँ सेकंड दिसंबर का। तो मैंने पैसे लिए, तो यहाँ पे देखें रवि जनरल स्टोर का मैंने एक वोचर डाल दिया हुआ है। अब लास्ट डेट ऑफ वोचर हो गई सेकंड। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो फर्स्ट के वोचर हैं Tally के हिसाब से और मेरे हिसाब से बैक डेटेड हो गए। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इनमें जाऊँगा तो ये बोलेगा नो एक्सेस। नहीं भैया, आप रवि जनरल स्टोर को किसी भी तरह से मॉडिफाई, डिलीट या चेक नहीं कर सकते। अब मैंने आपको याद है बताया था कि मैं इनको चाहता हूँ कि मैं देखना चाहता हूँ रवि जनरल स्टोर के अंदर क्या है। अब देखने के लिए मैं ऑल्ट और एंटर, ऑल्ट और एंटर को प्रेस करूँगा। जैसे ही प्रेस करता हूँ तो बता रहा है कि रवि जनरल स्टोर के अंदर ये कुछ एंट्रीज हैं जो मैं कर रहा हूँ। अब ठीक है, तो अब इनको मैं प्रिंट भी कर सकता हूँ। अगर मैं इसमें जाता हूँ ऑल्ट एंटर करके और मैं प्रिंट कमांड दबाता हूँ तो ये प्रिंट भी हो पाएगा। तो इस तरह आज हमने देखा है कि हम बैक डेटेड एंट्रीज पे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। And if you have not subscribe to my channel Discover Tally, please do subscribe. Remember to press the bell icon. Thank you for watching my channel. Goodbye.